Hello and welcome back to my channel Stars Mystique Enchantress. मैं आपकी होस्ट आप सभी का दिल से welcome करती हूँ गाइस। तो आपके पर्सन की करंट थॉट्स एंड फीलिंग्स आपके लिए क्या कहती हैं और ऑन the other hand आप लोगों की एनर्जीज का शिफ्ट क्या कहता है अपने पर्सन के लिए, ये सारी बातें आज के इस रीडिंग्स में जानेंगे गाइस। तो बने रहिए मेरे इस वीडियो पर, और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप सभी का दिल से welcome है गाइस। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को हिट करके न्यूएस्ट वीडियोस की अपडेट्स यहाँ से हासिल करते रहें guys. A quick disclaimer here, these are the general readings. यहाँ से जो भी बातें आपके साथ रेजोनेट कर रही हैं उन्हीं एनर्जीज को ग्रैब कीजिए, rest the other things can be discarded. तो चलिए गाइस बढ़ते हैं आज की एनर्जीज अपडेट्स की तरफ। जैसे कि आपके मैस्कुलिन की एनर्जीज पहले जानते हैं, तो आपके मैस्कुलिन आपको लेकर Ace of Swords, Wheel of Fortune and Three of Coins की एनर्जीज में बने हुए हैं। तो अगर यहाँ पर इनकी सिचुएशन में किसी तरह का कोई ऑब्स्टिकल बन रहा है या फिर कोई प्रॉब्लम इनके लाइफ में एक सडन वे में पॉपअप हो चुकी है, तो वहाँ पर एक ये सडन इंस्पिरेशन में आएंगे या फिर एक नया सोल्यूशन उस प्रॉब्लम का ढूंढ निकालेंगे। एक क्रिएटिव थिंकिंग मैं कह सकती हूँ, और किसी जाल से ये खुद को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ब्रेकिंग थ्रू फ्रॉम समथिंग। जो भी टेंशन वाला या फिर एक ऑब्स्टिकल वाला जो जाल है वहां से ये ब्रेक थ्रू होना चाहते हैं, खुद को आज़ाद करना चाहते हैं गाइस। तो ये इनकी एक कह सकती हूँ मैं एक सडन इंस्पिरेशन वाली एनर्जीज हैं। हो सकता है हमारी जो फेमिनिन्स हैं इनको एक पॉजिटिव या सूदिंग वाइब्रेशंस सेंड कर रही होंगी, जिसके चलते इनको इंस्पिरेशन मिलना ज़रूरी है, because you guys are internally connected with each other on a subconscious level as well as on an universal level. तो इसीलिए जो भी हमारी फेमिनिन्स इनको एक पॉजिटिव या एक सूदिंग वाइब्रेशंस जब भेज रही हैं तो इनके अंदर वो एक लाइट, एक करेज बिल्टअप हो रहा है, जहाँ पर ये अपने स्टैग्नेंट सिचुएशन से खुद को बाहर निकाल सके और एक क्रिएटिव थिंकिंग रख सके। अगर इनकी लाइफ में कुछ अनसर्विंग है वहां से ये खुद को ब्रेक थ्रू करना चाहते हैं गाइस। तो this is as simple as that, क्योंकि ये आपको एक wheel of fortune की एनर्जीज में देख रहे हैं, आप इनका एक एडवेंचर हो, आपके तरफ ये पहुंचना चाहते हैं, आपके साथ एक कंप्लीशन में आना चाहते हैं। So absolutely they need a balance guys. यहाँ पर इनको एक बैलेंस की जरूरत है और maybe they are preparing for the new adventure with you, okay. और ये एक इनके लिए गुड लक, एक गुड फॉर्चून की भी एनर्जीज में कह सकती हूँ। अगर ये किसी मिसफॉर्चुनस एनर्जीज में अब तक भी चल रहे हैं तो यहाँ पर इनके लाइफ में और इस सिचुएशन में एक चेंज ज़रूर सेंस करेंगे आपके पर्सन, ताकि ये फाइनली आपके साथ एक बैलेंस में आ सके और आपके साथ एक एडवेंचर सेंस कर सकें, फील कर सकें। ऑलराइट, तो साथ ही साथ ये आपको एक थ्री ऑफ कॉइन्स की भी एनर्जीज में देखते हैं। तो जैसे कि ये आपके साथ एक कोलैबोरेशन में आना चाहते हैं अपनी न्यू स्किल्स का इस्तेमाल करके, और एक मैंने जैसे कि कहा क्रिएटिव थिंकिंग रख रहे हैं। इनकी लाइफ में कुछ ऑब्स्टिकल ज़रूर है गाइस। यहाँ पर मैं एक लिटिल ऑब्स्टिकल देख रही हूँ जिसकी वजह से ये एनर्जीज इनकी बिल्टअप हुई है। If you guys are wondering कि वेयर your masculines are, तो ज़रूर ये किसी ऑब्स्टिकल में या फिर किसी प्रॉब्लम में स्टक हैं और वहाँ से ब्रेक थ्रू होने की ये कोशिश कर रहे हैं। तो आप जिस भी एनर्जीज में बने हुए हो, आप अगर एक पॉजिटिव माइंड फ्रेम में हो, आप इनको अगर उस वे में पॉजिटिविटी या एक पॉजिटिव सूदिंग वाइब्रेशंस अगर सेंड करते रहोगे तो आपके मैस्कुलिन में वो करेज बिल्टअप होगा और इनकी लाइफ की जो भी प्रॉब्लम्स हैं अभी, जहां पर इनको एक एस ऑफ सोर्ड्स उठानी पड़ी है, तो ज़रूर ये वहां से खुद को आज़ाद करवा लेंगे गाइस। और जैसे कि मैंने आपसे कहा भी कि ये आपको खोना नहीं चाहते, तो आपके लिए हो सकता है एक फाउंडेशन बिल्टअप कर रहे हैं, क्योंकि ये आपको अभी एक फर्म वे में ही कुछ ऑफर करना चाहते हैं गाइस। आप लोगों के बीच में एक ऐसी डिस्कशन हुई होगी, मुझे ऐसा लगता है, कि जहां पर आपने एक क्लैरिटी इनके सामने ऑलरेडी रख दी है, आपने कुछ लिमिटेशन, बाउंड्रीज या फिर टर्म्स कंडीशंस इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के लिए, या फिर जो भी आप लोगों ने एक दूसरे के साथ डिसाइड किया है, ये उसी चीज पर हो सकता है काम कर रहे हैं ताकि आपको एक सॉलिड फाउंडेशन दे सकें। ऑलराइट, तो जितने भी यहाँ पर फेमिनिन्स और मैस्कुलिन्स बने हुए हैं गाइस, हो सकता है आप लोगों ने एक फेज कंप्लीट किया है, एक level of the journey complete किया है। जो जितने भी ट्विन फ्लेम्स अब दूसरे लेवल पर अप्रोच होने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये जो भी पाउज आप लोग सेंस कर रहे हो, ये जो भी चेंज सेंस कर रहे हो, तो ये आप लोगों के बेटरमेंट की तरफ या फिर एक सॉलिड फाउंडेशन की तरफ ही आप लोगों को लीड करवा रहा है। तो आजकल की जो भी एनर्जीज आप लोगों की बन रही हैं, यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव या फिर मैनिफेस्टेशन वाली पावर्स और एनर्जीज में रहना है। यहाँ अगर आप लोग किसी भी वे में एक नेगेटिव फ्रेम या फिर एक हिम्मत हारने वाली एनर्जीज में अगर आ गए, तो हो सकता है आपके मैस्कुलिन भी उस वे में रिएक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको लिटरल वे में मिरर कर रहे होंगे गाइस। आप जिस वे में भी इनके बारे में सोच रहे हैं, ये रेसिप्रोकेशन में आपको वही वाइब्रेशन सेंड कर रहे होंगे। भले ही आप लोगों के बीच में नो कम्युनिकेशन चल रहा होगा, still you guys can sense कि आप दोनों का साथ एक दूसरे के साथ बना हुआ है, आप दोनों कभी अलग नहीं हुए हो। बस एक 3D level पर जो भी सिचुएशन बनी होती है उसके चलते सेपरेशंस तो रहते हैं, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो you guys are connected, isn't it. तो हमारी फेमिनिन्स की एनर्जीज यहाँ पर, जैसे कि आप लोग कार्ड्स में देख सकते हो, The hermit and the chariot वाली बनी हुई है। तो मैंने जैसे कि आप लोगों से बताया भी कि हमारी जो फेमिनिन्स है वो बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी पर बनी हुई है, एक डिवाइन पावर्स के साथ जुड़ी हुई हैं। ये सारे आंसर्स अपने मैस्कुलिन से नहीं, खुद से पूछ रही हैं। मैं मतलब ऐसी सारी चीज़ें सेंस कर पा रही हूँ। अगर आपको किसी सिचुएशन के बारे में कोई आंसर्स चाहिए तो आप मतलब लिटरल वे में जाकर अपने मैस्कुलिन से नहीं पूछ रहे हो कि मुझे ये बताइए वो बताइए, आप खुद में आंसर सीख कर रहे हो क्योंकि आपको पता है कि आपको आपके सवालों के जवाब अपने ही अंदर मिलेंगे। तो एक ये मैच्योरिटी लेवल है आप लोगों का स्पिरिचुअलिटी लेवल पर, तो आप लोग स्पिरिचुअली ग्रो भी कर रहे हो गाइज, और एक आप लोगों ने हो सकता है एक सॉलिट्यूड ले लिया है, लेकिन हाँ आप एक स्पिरिचुअल वे पर डिवाइन पावर्स के साथ, गॉड के साथ मेडिटेशनल एनर्जीज में खुद को बनाए रख रहे हो ताकि आप अपनी एनर्जीज को जिस वे में भी ले जाना चाहते हो वहां पर ले जा सके। यानी कि ये एक मैनिफेस्टेशन टेक्निक है। ओके, आपको नहीं पता लेकिन ये एक्चुअल में एक मैनिफेस्टेशन टेक्निक है। आप अपने माइंड को, अपने हार्ट को और अपनी सोल को किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश कर रहे हो, जो कि एक खुद में आपको इतना भरोसा है, खुद पर, खुद के पावर्स पर आपको इतना भरोसा है कि you know that कि you guys are having that wisdom, that power. और बहुत बड़ी बात यह है कि आपको इस जर्नी की सच्चाई पता है कि आपके पर्सन आपसे दूर नहीं जा सकते। तो जब आपको इतने सारे आंसर्स अपने ही अंदर से मिल रहे हैं तो आपको कहीं और जाने की क्या जरूरत है। तो these are the very beautiful energies I must say. हमारी फेमिनिन्स डे बाय डे बहुत ही ज़्यादा मैं ऐसा कह सकती हूँ कि नॉलेजेबल, विजडम वाली पर्सनालिटी बनती जा रही है level by level. You guys are giving yourself a very mature personality, जो सोल लेवल पर भी मैं कह सकती हूँ, विजडम वाइज भी कह सकती हूँ, and you guys are ready to fight for your desires, isn't it? और ये बहुत अच्छी भी बात है गाइस, क्योंकि आप लोगों ने एक सेल्फ कंट्रोल मेंटेन किया है। अब आप अपने पर्सन के लिए हो सकता है बहुत सारे लोग यहाँ पर चेजर नहीं बने हुए हैं, because आपको पता है कि आपके पर्सन आपसे दूर जा नहीं सकते, और ये बोलते हैं ना तसल्ली है आपके अंदर कि यस आपके पर्सन को आना तो है, लेकिन भले ही ये थोड़ा सा टाइम लेंगे, आना तो इन्हें 100% आप लोगों की ही पास है। तो ये आपको एक तसल्ली है, कॉन्फिडेंस है और ये भरोसा है आपको यूनिवर्स पर। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो हमारी जो फेमिनिन्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी पर अभी चल रही हैं, सॉलिट्यूड में बनी हुई हैं और आंसर्स सीख कर रही हैं अपने खुद से। ऑलराइट, तो अब देखते हैं गाइस कि वेयर this whole situation, यानी कि अगर आपके पर्सन भी किसी सिचुएशन में स्टक है तो फाइनली ये क्या करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप लोग कार्ड्स में देख सकते हो, फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज में आपके पर्सन है सेवन ऑफ हैंड्स की एनर्जीज में ये बने हुए हैं, because they want to become your king of coins. तो यहाँ पर एक चीज मैं ये सेंस कर पा रही हूँ कि इन्होंने अगर आपसे किसी वे में एक विड्रॉल रखा है तो ये एक टेम्पररी विड्रॉल है, because maybe they need some kind of a healing. Fine, this is the time to recharge their batteries. तो यहाँ पर भी मैं यही कहूंगी, इनको किसी न्यू जर्नी की तरफ प्रोसीड करना है आपके साथ। जैसे कि wheel of fortune की एनर्जीज भी आई थी इनके लिए, इजंट it? वैसे भी एक न्यू साइकिल, एक चेंज बिगिन हो चुका है। तो आपके पर्सन उस जर्नी पर एक बहुत ही एनर्जेटिक पर्सन की तरह एम्बार्किंग वे में आगे बढ़ना चाहते हैं उस न्यू जर्नी की तरफ। एक बार कोई इंसान जब जीत जाता है तो वो हारना पसंद नहीं करता। तो आपके पर्सन की एग्जैक्ट एनर्जीज वैसी ही हैं। हो सकता है इन्होंने किसी वे में एक लेवल, जैसे कि मैंने कहा आप लोगों का एक लेवल कंप्लीट हो चुका है ऑन this journey, तो उस लेवल पर ये जीते थे, यानी कि इन्होंने जो भी सोचा था इनको सभी सारी चीजें उसी वे में हो सकता है मिली है और इनको एक विनिंग का चस्का लग गया है। तो अब ये जीतना चाहते हैं हर हाल में, भले ही इनको आपने कोई भी सिचुएशन दे रखी है या फिर इनकी जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशंस हैं वहां पर अगर ये स्टक है, एक ब्लॉकेज है, एक ऑब्स्टिकल है, जैसे कि ये एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज में भी बने हुए हैं, किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही ढूंढ रहे हैं, तो 100% इनकी लाइफ में कोई ऑब्स्टिकल्स जरूर है, वो भी लिटरल वे पर ऑब्स्टिकल्स हैं। तो अब ये वहां पर भी जीतना चाहते हैं। अब ये आपको खोना डिजर्व नहीं करते, क्योंकि ये आपके किंग ऑफ कॉइन्स बनना चाहते हैं। And king of coins is that energy guys, जहां पर ये जो किंग है भले ही टाइम लेता है, लेकिन जब ये किसी चीज को कंप्लीट करने की तरफ आगे बढ़ता है तो बहुत ही एक्यूरेट वे में सारी चीजें प्लानिंग के साथ, एक फर्म फाउंडेशन के साथ, विद their loyalty ये सारी चीजों को अचीव करता है। ओके, तो this king is very slow, okay, but it can give you the 100% assurity. यहाँ पर आप इस पर्सन पर रिलाई कर सकते हो, इस पर्सन पर आप भरोसा कर सकते हो, ये आपके सपने पूरे कर सकेगा, इस बात का आप अपने पर्सन पर भरोसा कर सकते हो। यानी कि आपके पर्सन एक किंग ऑफ कॉइन्स बनना चाहते हैं तो जरूर ये आपको जीतना चाहते हैं हर बार, बार बार, क्योंकि एक बार ये आपको जीत चुके हैं, अब ये आपको हारना नहीं चाहते गाइस। क्योंकि मैं अगर इन सारी एनर्जीज को एक कलेक्टिव वे में एक कह सकती हूँ ओवरऑल कंक्लूजन की तरफ आगे बढ़ूं तो हो सकता है हमारी फेमिनिन्स आज की एनर्जीज के चलते अपने पर्सन की तरफ से एक नेक्स्ट एक्शन का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रही हैं, क्योंकि आप लोगों के बीच में जैसे कि हो सकता है कोई कम्युनिकेशन हो गुजरा होगा जहां पर आप किसी वे में कुछ डिसाइडिंग एनर्जीज में चल रहे थे, इजंट it? आपने अपने पर्सन को कुछ डिसाइड करने के लिए कहा होगा या फिर आपके पर्सन ने आपको कुछ डिसाइड करने के लिए कहा होगा। आप दोनों ही फॉर the time being एक टेम्पररी विड्रॉल में चले गए होंगे। तो आपके पर्सन भी चीज़ों को लिटरल वे पर रखकर प्लानिंग कर रहे होंगे, एक स्ट्रैटेजी बिल्टअप कर रहे होंगे और आप इनका वेट कर रहे हो। वो भी इनसे शायद आप एक विड्रॉल में ही हो, आप भी इनकी तरफ एक कम्युनिकेशन नहीं रख रहे हो। आपको पता है कि आपके पर्सन को फाइनली आप ही के पास आना है, इसलिए आप the hermit वाली एनर्जीज में बने हुए हो और आपका कनेक्शन एक डिवाइन पावर्स के साथ ज़्यादा बना हुआ है और साथ ही साथ यूनिवर्स पर आपको भरोसा है कि फाइनली रास्ते खोल दिए जाएंगे आपके टुवर्ड्स और जो भी एनर्जी फ्लो आपका जैसा बन रहा है आप उसी एनर्जी फ्लो में चल रहे हो। आप वहां पर कुछ चेंजेस नहीं ला रहे हो, आप सरेंडर्ड हो यूनिवर्स के टुवर्ड्स। ये मैं शिफ्ट देख रही हूँ। But on the other hand आपके पर्सन लड़ रहे हैं क्योंकि इनकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन है जहां पर इनको दोबारा से स्ट्रैटेजिक प्लान करके आपके टुवर्ड्स आगे बढ़ना पड़ेगा। ऑलराइट, तो अगर ये आप लोगों की सिचुएशन थी गाइस और आपके पर्सन अगर नेक्स्ट एक्शन में कुछ हल्का सा टाइम ज़्यादा लगा रहे हैं तो जस्ट don't worry guys, और ये मुझे बोलने की ज़रूरत भी नहीं है, आप लोग बहुत ही ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बने हुए हो। आपको पता है कि आपके पर्सन की भी सिचुएशन कुछ ऐसी होगी, इनको लड़ना पड़ रहा है, तो ये फाइनली आप ही के पास आना चाहते हैं और फाइनली आपको वो फर्म फाउंडेशन देना चाहते हैं। तभी एक बैटलिंग, एक एंड्योरेंस वाली एनर्जीज में है और इस बैटल को, इस ऑब्स्टिकल्स को ये कॉन्कर करके आपके टुवर्ड्स एक किंग ऑफ कॉइन्स की तरह, एक लॉयल पर्सन की तरह आपके टुवर्ड्स आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ पर अगर इन्वेस्टमेंट की बात है तो जितना आपने इनको दिया है ये आपको भी एक इन रिटर्न सारी चीज़ें देना चाहते हैं, ये अपना भी इन्वेस्टमेंट रखना चाहते हैं क्योंकि ये जर्नी इनको भी चाहिए गाइस, आपके साथ एक ब्यूटीफुल सा कनेक्शन इनको भी चाहिए। तो अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हो कि किसी वे में आपके पर्सन ने कंप्लीटली विड्रॉल कर लिया है, no, this is just a temporary withdrawal. I must say that, I must include this sentence. बस फॉर the time being ये आपसे हो सकता है कुछ टाइम के लिए इन्होंने एक ब्रेक ले लिया है। तो गाइज आप लोगों के मैस्कुलिन की तरफ से अगर आपको कम्युनिकेशन मिला भी है तो वो हो सकता है बहुत ही नॉर्मल वे पर आप लोगों की कम्युनिकेशन हो रही होगी, लेकिन आपका वेट एक्चुअल में एक नेक्स्ट एक्शन का है। तो आपके पर्सन नेक्स्ट एक्शन के लिए वही प्लानिंग कर रहे हैं जो मैंने आज की रीडिंग्स में बताया। I hope बहुत लोगों के साथ आज की ये एनर्जीज रेजोनेट कर रही होंगी। If yes then please do like my video. और अगर आप अपने पर्सन के बारे में इन डेप्थ इन डिटेल्स जानना चाहते हो तो मेरी दी गई कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो गाइस। तो आपके पर्सन की एग्जैक्ट थॉट्स एंड फीलिंग्स आपको लेकर क्या कहती हैं, ये एक चैनल सॉन्ग के थ्रू आप जान सकते हो। चैनल सॉन्ग के लिए आप मेरी इंस्टा वाली स्टोरी चेक कर सकते हो गाइस। इंस्टा आईडी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। अगर आप मुझसे प्राइवेट सेशंस चाहते हैं तो मेरी दी गई कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो गाइस। तो चलिए मिलते हैं अपने अगली रीडिंग्स में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Stay positive, stay safe, God bless you all, take care, bye bye.